मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ जैसे चूना है मैथिये ऐसे ही अपने स्वेंपाग घर में बहुत अच्छी ओशन है उसका नाम है दाल चीनी है बहुत ही अद्बुत है ये दाल चीनी इतनी अच्छी ओशन है कि आप इसके बारे में भी हरान हो जाएंगे सुनके दाल चीनी का पाउडर और मद दोनों मिलाकर अगर कोई भी ले सुबह एक चमश दाल चीनी का पाउडर और एक चमश मद दोनों मिलाकर अगर कोई भी खाए तो ट्यूबर कुलोसिस माने टीवी अस्थमा ब्रॉंकियल अस्थमा और अस्थमा के फैमिली में होने वाली जितनी भी विमारिया है जो एलर्जी से ज़ादा शुरू होती है ये सब को ठीक करने की ताकत दाल चीनी में है दम भरता है, सास भरती है, दस कदम भी चल नहीं सकते, चले तो बैठना परता है, इन सब की आउशनी दाल चीनी खाने का तरीका जालचीनी का पाउडर बनाईए मज में मिलाके खाईए और अगर आप जेन जरम का पालन करते हैं तो मज नहीं खा सकते तो गोर में मिलाके खाईए जितनी दालचीनी उतना ही दोनों को गरम पानी में भोल लिए पानी को कि लिए ये दालचीनी गंभीर से गंभीर रोग में काम आती है आपको बहुत तो जो भुखार आया उसमें दालचीनी काम आती है सर्दी जो काम होता है उसमें दालचीनी काम आती है वाइरल फीवर है उ उसमें दालचीनी काम आती है, शरीर को मुटापा भख हो गया है, वजन कम करना है, उसमें दालचीनी काम आती है, शरीर को कभी भूखी में लगती है, उसमें दालचीनी काम आती है, एक कम बारीक शरीर है जिन बच्चों का, उनको भी दालचीनी काम आती है, ये एक दालचीन पहुत हुआ है को यह सब्सक्राइब करेंगे करें अफियोग दॉखाने बिल्प जाएब Sounds सबूची दालने की चीज है मसाले के रूम में उपयोग ओती है गरम मसाले में दाल्चीली के बिना चलता नहीं है तो मसाले में तो दंती हिए लेकिन अलग से आप उसको उप्योग करें तो वो बहुत ही अच्छी आउशाद है प्रमान ही एक चम्मच दाजची में पाउडर एक चम्मच मत अगर मैथी खा रहे हैं तो इसकी जरूदत नहीं ये खा रहे हैं तो मैथी की जरूदत नहीं एक बार में एक और श़दी खाईए जी बच्छों को मात्रा कम करिये आधा चम्मच काफी होता है बच्छों को बड़े लोगों को एक चम्मच एलर्जी के लिए बेस्ट मेइडिसिन है दाल चीट किसी भी तरह के ऐलर्जी आपको है शरीर में नियमित दाल चीट नहीं खाई है मद्मा मिलाते नहीं खासके तो गोड़न मिलाते तीन से चार मैदने सब एलर्जी ठीक कर देते सुबे के बाखे खाले के लिए एसे डिटी के लिए खाड़िया दाल चुरू दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें